उधारण 22, दी गई आकरिती में PA 4 cm तथा PB 9 cm, तो PT की लंबाई ज्याद किजिए, हम जानते हैं कि यदि PAB वरित की छेदक रेखा हो, तो वरित को A और B पर प्रतिछेद करती है, और PT एक स्पर्श रिखाखंड हो, तो PA गुणा PB बराबर PT की घाथ, PT का वर्ग, यह प्रमे जो है, हमने इसका प्रयोग किया है, पर हमें जो है कि यदि PAB वरित की छेदक रेखा हो, जो वरित को A और B पर प्रतिछेद करती है, और PT एक स्पर्श रिखाखंड हो, तो PA गुणा PB बराबर PT की घाथ, दो. अब यहाँ पर हमारे पास जो दियावा है, वो PA का मान हमारे पास 4 cm दियावा है, PB का मान 9 cm दिया है, और हमें PT की का मान ग्याद करना है, तो PT की घाथ दो बराबर 9.36 हो गया, या PT बराबर वर्मुल 36, जो की PT बराबर 6 cm होगा. इस तरह से हमने PT की जो लंबाई ग्याद की है, यहाँ पर PT स्पास रिखा की लंबाई 6 cm हमने ग्याद की है, यही सुधारन का हल होगा.